India as an investment country, मुझे लगता है अभी तो किसी को डाउट होना नहीं चाहिए। जो नॉन रेजिडेंट इंडियन है या इवन जो फॉरेन इन्वेस्टर हैं, वो लोग इंडिया को ऐसे देखते हैं जैसे इंडिया से अच्छा जगह कोई नहीं है। लेकिन ये धीरे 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 इंडिया में भी आना चाहिए। इंडिया में अभी दो से तीन परसेंट लोग इन्वेस्ट करते हैं, चाइना में अठारह बीस परसेंट करते हैं, यूएस में चालीस पैंतालीस परसेंट करते हैं। तो एक बात सोचने की ये है कि जब पूरी दुनिया इंडिया की तरफ देख रही है तो हमको देखना चाहिए।
बिल्कुल। श्योर।
तो उसी थीम को हम आगे ले रहे हैं और अभी धीरे धीरे वो चीज़ आ रही है, लोग एजुकेशन से लोग अभी जान रहे हैं, धीरे धीरे इंडियन इन्वेस्टर जो है वो इंडियन स्टोरी में पार्टिसिपेट कर रहा है, ऐसा उम्मीद है, और करेगा। और हम उसकी ये यात्रा एकदम सिंपल बनाएंगे, जैसे मैंने बताया किस तरीके से हम बनाएंगे।